नमः सिद्धेभ्यः। त्रिकालवर्ती त्रैलोक पूज्य विश्वाराध्य पंच परमेष्टि भगवान की, परम पूज्य सिद्धांत चक्रवर्ती छपक राय शिरोमणि आचार्य गुरुदेव श्री vidyanand जी मुनि महाराज की, अहिंसामय विश्व धर्म की। धर्म स्नेही सत श्रद्धालु यहाँ पर उपस्थित आप सभी भव्य वर पुंडरीक पुण्यात्मा महानुभाव, संयम जीवन में उतना ही आवश्यक है जितना किसी वाहन में ब्रेक। किसी पशु सवारी के लिए अंकुश, चाबुक, नकेल, लगाम या पेड़, इसके बिना जीवन की सवारी भी इस जिंदगी को लक्ष्य तक सुरक्षित नहीं पहुंचा सकेगी। जीवन में संयम मन वचन काय तीनों पर हो जाए तो अन्य सभी संयम अपने आप पल जाते हैं। पांच इंद्रिय विजय और मन विजय, षट काय जीव की रक्षा, ये बारह प्रकार का संयम भी वहाँ पल जाता है जहाँ मन वचन काय पर नियंत्रण होता है। महानुभाव, संयमी जीवन का आनंद संयमी साधक ही ले सकता है, असंयमी संयमी जीवन का आनंद नहीं ले सकता। किस प्रकार से? जैसे जलाशय में तैरने वाला व्यक्ति जलाशय में तैरने का आनंद ले सकता है, किनारे पर खड़ा हुआ व्यक्ति जलाशय में तैरने का आनंद नहीं ले सकता। पुष्प वाटिका में विचरण करने वाला प्राणी पुष्प वाटिका की मकरंद पराग को वह ग्रहण करता हुआ जिस आनंद की अनुभूति करता है, उस आनंद की अनुभूति सड़े गले पदार्थों के बीच में या जहाँ पर पशु पक्षी मरे हुए सड़े पड़े हुए उनके कलेवर, उस बीच में बदबू वाले वातावरण में उसकी अनुभूति नहीं कर सकता। अथवा कोई व्यक्ति बिना भोजन किए पेट भरे जैसे व्यक्ति की अनुभूति नहीं कर सकता। अथवा एक रोगी व्यक्ति निरोगी व्यक्ति की अनुभूति नहीं कर सकता। ऐसे ही असंयमी व्यक्ति संयमी व्यक्ति के जीवन की अनुभूति नहीं कर सकता। जो आनंद स्वर्ग के इंद्रों को भी नहीं है, वह आनंद एक संयमी को होता है। स्वर्ग में यद्यपि अनुपम आनंद है, कैसा आनंद है, उस आनंद को और किसी की उपमा दी नहीं जा सकती। ना के नाको को साम सौख्यम, ना के नाको को साम्यम। स्वर्ग में रहने वाले देवों को कौन सा सुख मिलता है जैसा स्वर्ग में रहने वाले देवों को सुख मिलता है। उपमा नहीं है दूसरी। किंतु जो आनंद संयमी साधु को मिलता है वह अप्रतिम है, वचनातीत है, शब्दातीत है, वह केवल अनुभव गम्य है। रही मन बात अगम्य की कहन सुनन की नाय, जानत हैं वे कहत नहीं, जो कहते हैं वे जानत ना है। जो आत्मा का अनुभव लेने वाले हैं वे उसे शब्दों में कह नहीं सकते, जो शब्दों में कह रहे हैं वे उसमें आनंद को ले नहीं रहे। दौलतराम जी ने कहा, यूं चिंत निज में थिर वही, तिन अकथ जो आनंद लहो, सो इंद्र नाग नरेंद्र व अहमेंद्र के नाही कहो। महान भाव प्रसंग है कुंद कुंद भारती का। पूज्य आचार्य श्री vidyanand जी मुनिराज के जयंती मना रहे थे, पचपनवीं जन्म दीक्षा जयंती, पचपनवीं दीक्षा दिवस, मुनि दीक्षा जयंती 2017 में। उस समय अन्य भी विशिष्ट लोग उपस्थित थे, सबने अपने उद्गार व्यक्त किए। पूज्य आचार्य श्री से निवेदन किया, महाराज जी आप भी अपने संयमी जीवन का अनुभव हमें बताएं, कैसा रहा। पूज्य आचार्य श्री का वे केवल अल्प शब्दों से युक्त वह उद्बोधन इतना था कि मैं अभी तक आनंद के साथ जिया, आज भी आनंद के साथ जी रहा हूं और आगे भी आनंद के साथ जीता रहूंगा। यही मेरा संयम का अनुभव है। जिस संयमी को आनंद नहीं आए, कैसा संयमी? और वास्तव में उन्होंने भी शब्द कहे नहीं, उनके जीवन में शब्द जीवंत रहे। वे यावत जीवन आनंद के साथ जिए और वे आनंद के साथ रहे और उन्होंने समाधि भी आनंद के साथ प्राप्त की। जिन्होंने उस समय 21 सितंबर 2019 में संध्या काल में लाइव चल रहे ShrivaniChannel के माध्यम से देखा हो, हरीश शरण वर्मा का भजन चल रहा था, एक योगी यशन बनावे, पूज्य आचार्य हाथ उठा करके कैसे आनंद ले रहे थे। अब हम अमर भई न मरेंगे, कितने भजन सुनाए। अन्य भी समस्या राथी की आदि की गाथा सुनाई। जो भी संबोधन दिया मृत्यु महोत्सव का, वो संबोधन को सुन के क्या आनंद की अनुभूति हो रही थी, उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे रंक को निधि मिल रही है, ऐसे लग रहा था कि चिरकाल के बिछड़े किसी शिशु को उसकी मां मिल गई है। ऐसे आनंद उन्हें आ रहा था जैसे उन्हें संयम का पूरा सार मिल गया हो। सुचिर काल से प्रयास करने वाले किसी परीक्षार्थी के लिए आज यथेक्ष नंबर और पोस्ट मिली है। महान भाव, ऐसा आनंद उन्होंने प्राप्त किया। निसंदेह वह आनंद हमें भी प्राप्त हो, ऐसी हम भावना भाते हैं। आज 22 सितंबर 2020 में उनके श्री चरणों में नमोस्तु करते हुए जय बोले श्री शांतनाथ भगवान की, पूज्य आचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद महाराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की।